हेलो दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं RSMSSB जो कि ldc का एग्ज़ाम लेगा, जिसे कि पहले आरपीएससी लेती थी, अभी अभी सिर्फ एक बार RSMSSB ने इसका एग्ज़ाम लिया है ldc का। तो उसमें प्रीवियस जो भी आरपीएससी ने लिया, RSMSSB ने लिया, जितनी बार भी पेपर हुआ है, तीन साल का कंपैरिजन है, किस टॉपिक में से कितने क्वेश्चंस आए आए थे, जिसके बेसिस पे आप लोगों को अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, ठीक है। तो इसमें आपको ldc की प्रिपरेशन से रिगार्डिंग कुछ भी आपके माइंड में डाउट अगर है कि भाई हम प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट करें या कुछ भी, तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, बिकॉज आपको सारी डिटेल्स आने वाले वीडियोस में मिल जाएंगी। बट आज का जो वीडियो है इसके अंदर हम पेपर वन डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, उसके अंदर जीके का पार्ट, बिकॉज अगर मैं साइंस भी लूँगी तो शायद वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। तो देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक बता दूँ आपको मैं कि आपको cet का पता है, CET, ठीक है। अब आपको ये पता है कि इसके अंदर में ही, मतलब इसके अंडर में ldc का ये होगा कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो है आपका, इसके बाद में मतलब फिर उसके बाद आपका ये ldc का होना है। और अगस्त जो है, अगस्त के अंदर आपका CET का नोटिफिकेशन आ जाएगा, सिलेबस वगैरह सारा आ जाएगा, बट इसका सिलेबस जो है आपका ldc से कुछ अलग नहीं होगा, ठीक है। तो इस बेसिस पे आप ये प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं ldc की, बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है, आपको पता है इसके अंदर भी टाइपिंग होगी, बहुत टफ नहीं होती इसकी टाइपिंग, बट स्ट्रॉन्ग तो उसे भी करना है। पेपर में भी सिलेबस पांच सब्जेक्ट्स है, लेवल आपको पता है RSMSSB का कैसा आता है, लास्ट टाइम जिन्होंने ये पेपर दिया था सबको पता है। तो चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस, कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, कितने क्वेश्चंस आए, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम जीके कवर कर रहे हैं। जीके के अंदर जैसे कि हम कंटेम्प्रेरी केसेस की बात करें, यानी कि करंट अगर हम बोलें तो करंट के क्वेश्चंस देखिए आप, 2014 में जब आरपीएससी ने लिया तब तो 14 क्वेश्चंस थे, ठीक है। इसके बाद आपका आरपीएससी ने 16 में जब लिया तब 11 क्वेश्चंस थे, और जो हमारा RSMSSB ने लिया था 18 में, 2018 में, उसमें चार पारी में हुए थे, देखिए 10, 12, 11, 11, मतलब हम एवरेज लेके चल सकते हैं कि 10 क्वेश्चंस तो मान के चलिए आप, आपका करंट आएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं भूगोल की, यानी कि ज्योग्राफी की, ठीक है, और प्राकृतिक संसाधन यानी कि नेचुरल रिसोर्सेज की। तो देखिए इसके अंदर टॉपिक्स क्या-क्या ले रखे हैं। एक तो आपका लिया है भारत की पारिस्थितिकी एवं वन्य प्राणी, फिर राजस्थान की भौतिक दशाएं, जलवायु, वनस्पति, मृदा, तो ये सारी चीज़ें हैं। भौतिक विभाग, मानव संसाधन, जनसंख्या एवं जनजातियाँ, राजस्थान के प्राकृतिक संसाधन, खनिज, वन, जल, पशु, वन्य प्राणी एवं संरक्षण। इन टॉपिक्स में से R S, sorry, RPS ने 2014 में लिया तब 9 क्वेश्चन थे, और 16 में भी उसने इसी को बरकरार रखा, 9 क्वेश्चन दिए। पर RSMSSB जो है वो ज़्यादा ईगर रहता है, इन्होंने 13 क्वेश्चन दिए थे पहली पारी में, सेकंड में 11, फिर 9 थे और फिर 10। तो आप इसमें वही 11-12 का एवरेज आप लेके चलें, अच्छा खासा वेटेज रहता है, ठीक है। टोटल 50 क्वेश्चंस में से इतना वेटेज। आगे देखिए, मतलब इतना नंबर ऑफ क्वेश्चंस है।
अब है आपका राजस्थान में कृषि, सॉरी राजस्थान में कृषि एवं आर्थिक विकास। हम इसको इससे कवर कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा क्लियर रहेगा अपने को। चलिए, राजस्थान में कृषि एवं आर्थिक विकास। तो देखिए राजस्थान की प्रमुख फसलें, कृषि आधारित उद्योग हो गया आपका, प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं हो गई, मरुभूमि के विकास संबंधी परियोजनाएं हो गई, हस्त उद्योग हो गया, विभिन्न आर्थिक योजनाएं, कार्यक्रम एवं विकास की संस्थाएं, इनमें पंचायती राज एवं उनकी भूमिका। तो ये सारा आपका थर्ड पार्ट जो हो गया, इसमें देखिए आरपीएससी ने 2014 में आठ क्वेश्चंस पूछे थे इसमें से, ठीक है। 2016 में इसी में से 11 क्वेश्चंस आए और हम हमारे जो RSMSSB ने इसमें एवरेज रखा है वही 10 से 12 क्वेश्चंस का रखा है। 11 क्वेश्चन थे फर्स्ट पारी में, फिर 8 हो गए सेकंड में, फिर 12 12। तो आप 10 से 11 मान के चलें आराम से इस टॉपिक में से, मतलब इस पार्ट में से, ठीक है। अब है आपका इतिहास की बात की जाए राजस्थान के, तो इतिहास में देखिए आप आपका मध्यकालीन इतिहास जो है, ठीक है, इसके अंदर आपके 2014 में दो क्वेश्चंस थे इसमें से, ठीक है, 16 में चार हो गए, चार क्वेश्चन लिए थे इसमें से, बहुत ज़्यादा नहीं है। उसके बाद में आपका RSMSSB ने इसमें दो से तीन क्वेश्चंस लिए हैं। उसके बाद स्वतंत्रता आंदोलन एवं राजनीतिक चेतना जो है आपका, इसमें से दो क्वेश्चन थे चौदह में, फिर सोलह के अंदर सिर्फ एक ही क्वेश्चन आया, पर RSMSSB ने इसके अंदर दो क्वेश्चन लिए हैं और जो सेकंड पारी थी उसमें चार क्वेश्चन डाल दिए थे। फिर आपका आ गया राजनीतिक पुनर्गठन, इसके अंदर एक एक क्वेश्चन, मतलब बहुत ज़्यादा इसमें से नहीं लिया गया है, सेम ही रहा है। फिर लोक भाषाएं और साहित्य, इसके अंदर दो क्वेश्चन थे 2014 में, फिर एक क्वेश्चन कर दिया और RSMSSB ने इसमें एक ही क्वेश्चन रखा और सेकंड पारी में पूछा ही नहीं इसमें से। फिर आपका आ गया लोक संगीत और लोक नृत्य, क्योंकि हम इनमें बहुत टाइम लगाते हैं, देखिए ये टाइम लेते हैं, ये भी बहुत रटने वाले हैं, बहुत सारे होते हैं ये भी। तो इनमें आपके देखिए एक एक क्वेश्चन का है, सिर्फ एक एक क्वेश्चन पूछा हुआ है। फिर आपका आ गया संत कवि योद्धा लोक देवता लोक देवियाँ सांप्रदायिक सौहार्द आ गया आपका। तो इनमें देखिए 2014 के अंदर दो क्वेश्चन थे, फिर आपके 16 में एक, 18 के अंदर फर्स्ट पारी में एक आ गया, सेकंड में एक पूछ लिया, और थर्ड एंड फोर्थ पारी में थर्ड में तीन क्वेश्चन और फोर्थ पारी में दो क्वेश्चन। फिर हम लेते हैं आपके मेले, त्योहार, रीति रिवाज, वेशभूषा और आभूषण, ठीक है। इसके अंदर आरपीएससी ने तो एक एक क्वेश्चन ही पूछा, तो RSMSSB ने ही बहुत ज़्यादा नहीं पूछे, एक क्वेश्चन फर्स्ट पारी में, उसके बाद में दो दो क्वेश्चन पूछे हैं। फिर आ गया आपका राजस्थान का औद्योगिक विकास, ठीक है। इसके अंदर देखिए प्रमुख उद्योग और औद्योगिक क्षेत्र जो है आपके, आरपीएससी ने तीन तीन क्वेश्चन उठाए थे इनमें से, और RSMSSB ने दो क्वेश्चन रखे, सेकंड पारी में तीन, फिर एक क्वेश्चन और फिर कुछ भी नहीं, मतलब लिया ही नहीं फोर्थ में। तो दो से तीन क्वेश्चन आप मान के चलिए इसमें से। कच्चे माल की उपलब्धता जो है, इसमें आपके एक एक क्वेश्चन ही पूछा था, बहुत ज़्यादा इसमें से क्वेश्चंस नहीं है। खनिज आ गए आपके, खनिज आधारित बड़े छोटे और कुटीर उद्योग, इसमें आपके दो क्वेश्चन पूछे थे आरपीएससी ने चौदह में, फिर सोलह में उन्होंने तीन क्वेश्चन डाले और RSMSSB ने इसमें से एक क्वेश्चन, फिर बाकी में दो दो क्वेश्चंस डाले। फिर है आपका ऊर्जा के विभिन्न स्रोत, जल विद्युत, तापीय अणु पवन एवं सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा तो इसके अंदर देखिए तीन क्वेश्चन आरपीएससी ने डाले चौदह में, फिर उन्होंने सोलह में कर दी दो क्वेश्चन और RSMSSB ने भी इसके अंदर आपके दो दो क्वेश्चंस ही रखे हैं। तो ये तो हमारा हो गया जीके का, हमने कर लिया जीके, क्योंकि टाइम सबसे ज़्यादा जीके लेता है अपना। जीके का मैंने आपको सारा बता दिया है एंड वीडियो आपका सात मिनट का हो गया है। अब देखिए अगर किसी के माइंड में कुछ भी डाउट है कि भाई प्रिपरेशन स्टार्ट करें नहीं करें, CET का क्या मामला है, तो आप एक चीज़ ध्यान रखिए, जो आप ldc में पढ़ रहे हैं वो चीज़ तो आपको पढ़नी है, क्योंकि CET के अंदर वो तो आना ही आना है, ठीक है। हो सकता है कि ldc के कंपैरिजन के कंपैरिजन में तो कंपैरेटिवली देखा जाए तो CET के अंदर SYLLABUS में कुछ चीज़ कम हो सकती है, पर उससे ज़्यादा वो कुछ बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि सारी चीज़ें हैं जो आपको ldc में पढ़नी है, ठीक है। इसके अलावा और वो कुछ ऐड कर नहीं सकते। तो आप ये मान लीजिए कि आप ldc की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपकी CET की प्रिपरेशन हो रही है, और जो फर्स्ट स्टेप है CET ही है ldc के लिए, ठीक है। और दिसंबर में आपका CET का एग्ज़ाम होगा तो उसके नियर बाय आपका ldc भी होगा, और इतना टाइम आपको चाहिए भी रहेगा, तो प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए, पर एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी के साथ में, ठीक है। आपसे फॉलोअप लेते रहेंगे बिल्कुल टाइमली। अभी मैंने जीके डिस्कस किया है, फिर नेक्स्ट में हम science and first paper sorry mathematics को भी हम डिस्कस कर लेंगे, किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता, कोई मतलब नहीं था, इसलिए मैंने इसमें सिर्फ जीके बताया है आपको। और फिर हम फर्स्ट पेपर का रिमेनिंग जो है उसको करेंगे सेकंड पार्ट सेकंड पेपर का, उसके बाद में अपनी प्रिपरेशन इसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। अगर आपको रिक्वायरमेंट है इसके पीडीएफ की तो प्लीज़ मुझे शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा मुझे, ठीक है। या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लें, जैसे भी आपको करना है आप वैसा कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ldc से रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली मिलती रहेगी। RSMSSB LDC की बात मैं कर रही हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, अगर आप सॉरी फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको लगता है करना चाहिए, कुछ यूज़फुल है। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करना चाहें तो शेयर भी कीजिएगा। Thank you.